अध्याय चार। सभी सामान्यताओं और सामान्य व्यक्तियों का परिगमन तथा उन्हें जाने देना। Audio book by millionaire minds. क्यों कभी कभी मैंने विश्वास किया है कि नाश्ते से पहले वह छह असंभव बातें अवश्य हो जाएँगी। Lewis Carroll, Alice in Wonderland. तो तुम चित्रकार हो, ठीक? बेघर ने अपनी अव्यवस्थित फटीचर शर्ट के हिलते बटन से खेलते हुए पूछा। हाँ, बुदबुदाते हुए कलाकार बोला, निराश व्यक्ति की ही तरह, मैं अच्छा हूँ, मगर महान नहीं हूँ। मेरे ज्यूरिच के फ्लैट में बहुत सारा कला का काम हो रहा है। बेघर ने आसक्त होकर मुस्कुराते हुए कहा, बैनहॉफ ट्रेसी में बस की कीमतें आकाश को छूने से पहले मैंने वहाँ जगह खरीदी। मैंने सर्वश्रेष्ठ गुणों के पास रहने की महत्वता सीख ली है। जहाँ कहीं भी जाऊँ, वह मेरी सर्वश्रेष्ठ जीत में से एक है कि मैंने अपने जीवन का निर्माण वैसा किया है जैसा कि मैंने गढ़ा है। मैं अपने व्यवसाय में भी सिर्फ़ श्रेष्ठ ए के खिलाड़ियों को ही आने देता हूँ, क्योंकि सी श्रेणी के खिलाड़ी ए स्तर का प्रदर्शन नहीं देख सकते। हम सिर्फ़ वे ही उत्पाद मार्केट में फेंकते हैं जो हमारे मार्केट को अस्त व्यस्त कर दे और फिर क्षेत्र को पूर्ण रूप से इस तरह से बदल देते हैं कि वह कितने मूल्यवान है। मेरे व्यवसाय सिर्फ़ सेवाएँ देते हैं जो नैतिक रूप से हमारे ग्राहकों को धनवान बनाते हैं, उपयोग करने वालों को विस्मयकारी अनुभव दिलाते हैं और आर्थिक उपभोक्ताओं को अनुगामियों को जन्म देते हैं, जो बाद में किसी और के साथ व्यवसाय करने की सोच नहीं सकते। और मेरे अपने व्यक्तिगत जीवन में भी यही वस्तु है। मैं सिर्फ़ सर्वश्रेष्ठ वस्तु खाता हूँ, मगर उसे कम ही खाता हूँ। मैं सिर्फ़ सबसे मौलिक और विचारशील पुस्तकें ही पढ़ता हूँ। अपना समय सबसे अधिक उजाले से भरे प्रेरणादायक स्थानों में ही बिताता हूँ और सबसे अधिक यात्रा जादूमय जगहों पर ही करता हूँ। और बात जब संबंधों की आती है, मैं स्वयं को उन मनुष्य से घेर लेता हूँ जो मेरा आनंद बढ़ाते हैं, मेरी शांति को सहलाते हैं और मुझे अच्छा मानव बनने के लिए उत्साहित करते हैं। जीवन का मार्ग बहुत मूल्यवान है, जिस पर हम उन लोगों को नहीं ले जा सकते जो आपको समझते नहीं हैं, जिनके साथ आप एक सुर में आलाप नहीं लगा सकते, जिनके जीवन मूल्य अलग हैं और उनका स्तर आपसे अधिक निचला है, जिनकी मनोदिशाएँ, हृदय लहरियाँ, स्वास्थ्य चलन और आत्माओं की दिशा गमन आपसे भिन्न है। यह तो जादू ही है कि हमारे जीवन प्रभाव और वातावरण कितनी सबलता और गहराई से हमारी उत्पादकता और टक्कर को आकार देता है।
रोचक उद्यमी ने अपने फ़ोन को घूरते हुए ध्यान दिया। लगता नहीं है कि वह जानता है कि वह क्या बात कर रहा है, उसने धीमे से फुसफुसाकर कलाकार से कहा। उसकी आँखें अब भी स्क्रीन पर थी। उसके चेहरे का मकड़ी के जाले जैसा झुर्रियों का जाल कुछ और तनाव मुक्त हुआ। एक कलाई में दो चांदी की निर्मल चूड़ियाँ लटक रही थी। एक पर सुवाक्य अंकित था, नहीं कर सकता को कर सकता है में बदलो, और दूसरे पर अंकित था, कर लिया, उत्तम होने से बेहतर है। जो कर लिया, वह संपूर्णता से अधिक अच्छा है। उद्यमी ने ये दोनों उपहार स्वयं के लिए खरीदे थे, जब उनकी कंपनी आरंभिक स्टेज पर थी और वह स्वयं एक सर्वोत्तम आश्वस्त मानसिकता में। मैं मानसिकताओं के बारे में जानता हूँ, कलाकार ने कहा, पर कभी दिल, स्वास्थ्य और आत्म की स्वाभाविक स्थिति में बुरा नहीं सुना। तुम अवश्य सुनोगे, बेघर ने उसे सुझाव दिया, और एक बार अगर सुन लिया तो जिस प्रकार से निर्माण करते हो, उत्पादन करते हो और उसे दिखाते हो, वैसा नहीं रहेगा। किसी भी निर्माता या विश्व निर्माता के लिए गंभीरता से क्रांतिकारी विचार, अतः कुछ उद्यमी और अन्य मंजू इनके बारे में जानते हैं। यदि उन्हें ज्ञात हो गया तो उनके जीवन का हर महत्वपूर्ण तत्व तेज़ी से बढ़ने लगेगा। अभी के लिए मैं निजी आश्वासनों पर अपने चारों ओर उच्च गुणवत्ता के लिए रोक लगाना चाहता हूँ। उच्चतम गुणों पर भी। वातावरण आपके चिंतन को, प्रेरणाओं और आपके कार्यवानों को को आकार देते हैं। कला आत्मा को भोजन देती है। पुस्तकें आकांक्षाओं को युद्ध से बचाती हैं। समृद्ध संवाद रचनात्मकता को विशाल देते हैं। आश्चर्यजनक संगीत हृदय के ऊपर उठाता है। सौंदर्यमय हृदय आत्मा को पुष्ट करते हैं। इन सब के लिए सकारात्मकता से भरी सुबह ज़रूरी है कि मानव जाति का स्थान व्यवसाय का एक सर्वोत्तम खेल है, जिसे शिखर के पाँच प्रतिशत खेलते हैं। व्यवसाय के असली उद्देश्य केवल निजी संपत्ति को बनाना नहीं है। इस खेल का वास्तविक उद्देश्य समाज का भला करना है। मेरा मुख्य ध्यान सेवा करने पर है। धन, सामर्थ्य और प्रतिष्ठा तो उपभोक्ताओं हैं, मुझे राह में मिल गए। एक पुराने और उल्लेखनीय मित्र ने मुझे इस राह पर चलना सिखाया था। जब मैं युवा था, इसने मेरी संपन्नता को, स्थिति और निजी स्वतंत्रता के परिणाम को बिल्कुल बदल दिया था। और तभी से इस विरोधाभासी व्यापार दर्शन वैषम्य दिखाने वाले दर्शन काम करने से मेरे ढंग पर हावी हैं। किसे पता शायद मैं अपने ज्ञान गुरु को आपको मिलवाऊं।
घुमक्कड़ कुछ रुका। उसने अपनी बड़ी घड़ी को देखा, फिर उसने अपनी आँखें बंद की और बोला, अपनी सुबह के स्वामी बनो, जीवन को उन्नत बनाओ। मानो जादू से एक बहुत ही छोटा और काफ़ी मोटा सफ़ेद कागज़ उसके फैला रखे लंबे बाएँ हाथ की हथेली में आ गया। वह निश्चय ही कोई तरकीब थी। आप तो उससे बहुत प्रभावित हुए होते, यदि वहाँ इन तीन आत्माओं के साथ खड़े होते। उस कागज़ पर आकृति कुछ कुछ इस प्रकार की थी। उद्यमी और कलाकार दोनों के मुख खुले रह गए। मानो वे दोनों भ्रमित और मंत्रमुग्ध हो गए हों। तुम दोनों में से प्रत्येक के अंतर एक हीरो है। तुम जब बच्चे थे तो जानते थे, फिर बड़ों ने तुमसे अपनी शक्ति को सीमित करने को, अपनी बुद्धिमत्ता को बंधन में रखने को और अपने हृदय के भेदों को धोखा देने को कहा। बेघन ने उनसे कहा, काफ़ी हद तक निपुणता के अंदाज में बुज़ुर्ग बिगड़े हुए बच्चे होते हैं। उसने आगे कहा, जब तुम बहुत छोटे थे, तुम जानते थे कि कैसे जीना है। सितारों को टकटकी बांधकर देखना मन में खुशियाँ भर देता था। बगीचे में दौड़ना शरीर में प्राण भर देता था और तितलियों के पीछा करना आनंद की बाढ़ ले आता था। ओह, मैं तितलियों का कितना पसंद करता था। और फिर तुम जब बड़े हुए तो भूल गए कि मनुष्य कैसा बना जाए। बहादुर और उत्साही बनना और प्यार करना तथा उन्माद की हद तक ज़िंदा रहना भूल गए। तुम्हारी आशा की रचनात्मकता धुंधली पड़ गई। सामान्य बने रहना स्वीकार कर लिया तुमने। रचनात्मक के दीपक, सकारात्मकता और महानता के साथ तुम्हारी आत्मीयता भी मध्यम पड़ गई। ज्यों-ज्यों तुमने उसमें समाने का प्रयत्न किया, औरों से अधिक पाने और लोकप्रिय बनने का, ठीक है, मैं यह कहता हूँ, शिथिल हो गए हो, बुज़ुर्गों, उदासीनता सीमितों का हिस्सा मत बनो। मैं तुम्हें आमंत्रण दे रहा हूँ एक यथार्थ में प्रवेश करने का, जिसे सिर्फ़ वास्तविक महागुरु और इतिहास के महाज्ञानी पुरुष ही जानते हैं। अपने भीतर का आद्य शक्तियों को खोजने का, जिन्हें आप जानते ही नहीं थे कि वे वहाँ गुप्त स्थान पर बैठी हुई हैं। आप अपने कामों में, निजी जीवन में भी जादू पैदा कर सकते हैं। मैंने यकीनन किया है और यहाँ मैं तुम्हारे ऐसा करने में सहायता के लिए तैयार हूँ। इससे पहले कि कलाकार और उद्यमी एक शब्द भी बोल पाते, बेघर ने अपना प्रवचन जारी रखा। ओह, मैं कला में उल, उलझकर रह गया था और मैं जिस परिस्थिति से तंत्र के साथ आपका जीवन बना है, वह मुझे पुर्तगाली लेखक फर्नांडो पेसोआ के विलक्षण शब्दों की याद दिलाता है।
कला हमें विमुक्त करती है भ्रम के माध्यम से। होने का घिनौनापन से डेनमार्क के राजकुमार हैमलेट के द्वारा भोगी हुई भूलों और कष्टों का अनुभव करते हुए हमें अपनी भूलें याद नहीं आती हैं, जो घटिया हैं, क्योंकि वे हमारी ओर घटिया क्योंकि वे घटिया हैं। मुझे विंसेंट वॉन गोग की याद दिलाते हैं, जिन्होंने कहा था, मुझे कुछ भी विश्वासपूर्वक नहीं मालूम, मगर सितारों के दृश्य मुझे अपने सपने दिखाते हैं। बेघर व्यक्ति बड़ी मुश्किल से निकला। उसकी आँखें दूर चली गई। उसने निराशा से अपना गला साफ़ किया। मित्रों, मैं सुमे, मैं बहुत हालातों में से गुजर चुका हूँ। जीवन ने मुझे लतलताया है और ठोकरें मारी है। मैं बीमार रहा हूँ। हमला हुआ है, दुर्गति हुई है, दुरुपयोग हुआ है मेरा। अरे, मैं तो मानो गाँव का गीत बन गया। अगर मेरे साथी ने मुझे धोखा दिया होता और मेरा कुत्ता मर गया होता तो मेरा सफल एकल होता। बेघर हंसा। एक विचित्र गले से निकली हँसी मानो सर्कस के विदूषक तेजाब पीकर हंसा हो। उसने आगे कहा, कष्ट गहराई में उतरने का मार्ग है। समझे, मैं क्या कर रहा हूँ? और दारुण विपत्ति प्रकृति का महान संशोधक, यह निकली भय और अभिमान जो घमंड से जन्म लेते हैं, को जलाकर नष्ट कर देता है। हमें हमारी चमक और बुद्धिमानी वापस लौटाता है। यदि आप में से उसमें जाने का हिम्मत है जो घाव देता है, कष्ट अनेकों पुरस्कार देता है, जिनमें मौलिकता, सहानुभूति, सापेक्षता और प्रामाणिकता भी आ जाते हैं। जॉनस साल्क ने कहा, मुझे सपने भी आते थे और दुष्प्रभाव भी। मैंने अपने सपनों से दुष्प्रभाव को जीत लिया। बिना निमंत्रण पोथिक के ज़ोर से कहा, वह बहुत अजीब है, अविश्वसनीय ढंग से संदेही, मगर उसमें कोई तो बात है, उद्यमी ने कलाकार के आगे माना, अपने उन्माद थोड़ा सा उघाड़ते हुए उसे ने अपनी तांत्रिक व्यवसाय को बचाकर रखा हुआ था। अभी अभी उसने जो कहा, उसी बात को मैं सुनना चाहती थी। मुझे पता चला कि वह ऐसा दिखता था, मानो वह गत्ते के डिब्बे में सड़कों पर रहता हो। मगर उसके शब्द तो सुनो, कभी वह कवियों का समान बोलता था। वह इतना सुस्पष्ट कैसे हो सकता है? उसमें गहराई कहाँ से आती है? और उसका यह पुराना मित्र कौन है जिसने उसे यह, जिसने उसे वह कहता है, बहुत कुछ सिखाया है।
उसमें वह ऊष्मा भी है जो मुझे अपने पिता की याद दिला देती है। मैं उनमें अभी भी याद करती हूँ। मैं उन्हें अभी भी याद करती हूँ। वह मेरे विश्वसनीय थे, मुझे सबसे ज़्यादा अधिक सहारा देने वाले थे और मेरे सर्वश्रेष्ठ मित्र थे। मुझे उनकी याद तो रोज़ ही आती है। ठीक है, कलाकार ने उस विशिष्ट अजनबी से कहा, तुमने पूछा था कि मुझे व्याख्यान की कौन सी बात श्रेष्ठ लगी थी। मुझे वह हिस्सा सचमुच में अच्छा लगा था जहाँ निपुण वक्ता स्पार्टन योद्धा क्रीड़ा के बारे में बात कर रहे थे, जो कहता है, वह जो ट्रेनिंग में समय ज़्यादा अधिक पसीना बहाता है, युद्ध में कम खून बहाता है। और मुझे उसकी यह पंक्ति पसंद आई थी, उच्च जीत ने उन सुबह के घंटों में बनाई जाती है जब कोई नहीं देख रहा होता और जब अन्य सभी सो रहे होते हैं। उनकी नीतियाँ विश्वस्तरीय प्रातःकाल के दिनचर्या के बारे में महान थी। उद्यमी ने अपने साधन पर दृष्टि डाली। मैंने कुछ अच्छे संदर्भ जमा करके रखे थे, मगर मैंने उन रत्नों को, मगर मैंने उन रत्नों को नहीं बटोरा। वह बोली, और जो उसने सुना था उसे गांठ बाँध लिया। हम सिर्फ़ वही सुनते हैं जो सुनना चाहते हैं, बेघर व्यक्ति ने बुद्धिमत्ता से कहा, मानो साधु हो। सारा ज्ञान हमें ठीक उसी स्थान पर मिलता है जहाँ हम हैं, और जैसे जैसे हम महान होते जाते हैं, बेहतर समझने लगते हैं। अचानक निपुण वक्ता की आवाज़ बज उठी। बेघर व्यक्ति की आँखें ताजमहल के समान बड़ी हो गई। किसी की भी समझ में आ गया होगा कि वह कितना अधिक विस्मित था। उस सुप्रसिद्ध ध्वनि को सुनकर उसने मुड़कर देखा। ध्वनि ने उद्यम को खोजने के लिए अविलंब सब कुछ स्पष्ट हो गया। कलाकार अपने सेमिनार की गैर कानूनी रिकॉर्डिंग को बजा रहा था। यह है वह हिस्सा जो मुझे सबसे अधिक अच्छा लगा था। आपके पूरे सवाल के जवाब में, प्रिय भाई, उसने गंदे अस्त व्यस्त घुमक्कड़ की आँखों में सीधे देखते हुए कहा। आज साइबर ज़ॉम्बी संस्कृति में जिन्हें आदत पड़ गई है, विक्षेप और व्यवधान से पीड़ित, तब सबसे बुद्धिमान का मार्ग शर्तियाँ यही हैं कि तुम निरंतर उत्कृष्ट कौशलपूर्वक परिणाम पैदा करो, अपने कार्य क्षेत्र में और निजी जीवन में भी, और इसके लिए एक विश्वस्तरीय सुबह का कार्यक्रम सुनिश्चित करो, और आपको आरंभिक घंटे ही हैं जब नायक गढ़े जाते हैं। दुर्बलता के विरोध में युद्ध आरंभ करो और भय के खिलाफ आंदोलन। आप वास्तव में प्रातःकाल जल्दी उठ सकते हैं और ऐसा करना।
दिग्गज बनाने के रास्ते में बहुत आवश्यक है। अपने दिन के आगे के भाग की विशेषता संभाल कर करें और दिन को शेष भाग में स्वयं अपनी संभाल कर लेंगे। अपने प्रातः काल के स्वामी बनो, अपने जीवन को उभारो। निपुण वक्ता को सांस लेने में घरघराते सुने जा सकता था। मानो कोई नया तैराक जल्दी में काफ़ी दूर चला गया हो। कलाकार अपनी रिकॉर्डिंग बजा रहा था, आवाज़ बढ़ा रहा था, जो अब चीख रही थी। यहाँ छोटा सा बहुमूल्य रहस्य है, जो उद्योग के शीर्षक, कला के निष्पादक, मानवता को अंत प्राप्त करने वाले आपके साथ कभी नहीं बांटेंगे। विशाल परिणाम विरासत में मिले अनुवंशिकी से कहीं कम और आपके रोजा आदतों का कहीं ज़्यादा है। आपका प्रातःकाल के धार्मिक क्रियाएँ आपको योग्यता और चरित्र बल को आंकने के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। फिर स्वचलन के लिए जब हम महामानवों को सक्रिय देखते हैं तो दबावपूर्ण प्रलोभन जो हमारी संस्कृति ने हमें बेचे हैं, जो विश्वास दिलाते हैं कि वे असाधारणता में पैदा हुए थे, सौभाग्यशाली डीएनए लॉटरी में जीत गए हैं कि उनके बुद्धिमत्ता उन्हें पैतृक रूप से मिली है, मगर सच्चाई तो यह है कि हम उन्हें उनकी पूर्ण गौरवमय ओजस्विता से मैं एक सुनिश्चित प्रक्रिया को वर्षों करने के बाद देख रहे हैं, जिसने अनंत घंटों का अभ्यास लगा हुआ है। जब हम शानदार खिलाड़ियों को व्यापार करता खेल कूद में, विज्ञान तथा कला क्षेत्र में देखते हैं तो उस समय हमें एकल बिंदु के आसपास बलिदान की तीव्रता, गहराई के असाधारण स्तर तथा विशिष्ट ठोस धीरज को अवलोकन कर रहे हैं। याद रखें, हर अनुभवी व्यक्ति कभी तो नौसिखिया रहा होगा और हर प्रवीण ने अपना आरंभ भी आरंभिक रूप से ही में ही किया होगा। सामान्य व्यक्ति असाधारण उपलब्धियाँ हासिल कर सकते हैं यदि एक बार उन्हें सही आदतों का नित्य क्रम में डाल दिया जाए। यह महिला बहुत मज़बूत है, बेघर व्यक्ति ने कहा। उसने अपने गंदे हाथ मैले में एक बालक की भांति बजाए। उसने अपनी घड़ी फिर से एक बार देखी, फिर उसने अपने पैर अपने नितंबों को आगे पीछे हिलाते हुए समय झुलाए। उसके बाद अब हवा में लहरा रहे थे और वह अपनी उंगलियाँ को चटका रही थी। फिर से आँखों को बंद करके वह ध्वनि ऐसी लगती थी जिसे पहले से रैपर्स बिना बूम बॉक्स के अपने फटे हुए ओठों से निकालते थे। बीट बॉक्सिंग।
आप उसे सक्रिय देखकर चकित हो गए होते। यह क्या तमाशा कर रहे हो? कलाकार ने चिल्लाकर कहा। नाच रहा हूँ, बेघर व्यक्ति ने शान से घूमते हुए उत्तर दिया। यह मनमोहक ज्ञान मेरे पास लाते रहो। सुकरात ने कहा था, शिक्षा दीपक से जलने जैसा शिक्षा दीपक के जलने जैसा है। और आइजक एस्मव ने लिखा है, आत्मशिक्षा ही एकमात्र शिक्षा है जो मुझे विश्वास है कि शिक्षा है। अतः प्राचीन गुरुओं के शब्दों को सुनते सुनाते रहो। दोस्त, यह सब इतना गठीला है। कलाकार ने फिर से रिकॉर्डिंग चलाई। इस विश्व ने अपनी महारत के सभी चोरों को भारी विरोध करे जिसने आपको व्याकुल किया है, डिजिटल मनोग्रंथ करके पागल बनाया है। अपने ध्यान को पूर्ण अभिव्यक्ति के लिए बलपूर्वक पुनः संभावित सबसे अधिक पीड़ा पर लगा और आज ही उन सारे कारणों को समाप्त कर दें जो आपको आपकी शक्ति की विकासहीनता को पोषण करते हैं। काल्पनिक व्यक्ति बनना आरंभ करें। वे दुर्लभ लोग जो आपके भविष्य की शीतलता में से हैं, बनाम पिछले जीवन के कैद की सलाखों में से आगे आए थे। हम में से प्रत्येक आश्चर्यजनक चमत्कारों से भरे दिनों में लिए तरसता है। हम में से प्रत्येक आश्चर्यजनक चमत्कारों के लिए भरे दिनों के लिए तरसता है। हम में से प्रत्येक विशुद्ध नायकत्व को सबक बनाकर आदिकालीन श्रेष्ठ क्रिया को उत्पन्न करना चाहते हैं। हर मानव जो जीवित है, उनमें एक आदि वासना होती है कि वे सर्वश्रेष्ठ रचनाएँ बनाएँ, ताकि वे विस्मय उत्पन्न करें, विस्मय बोध पैदा हो और ज्ञात हो जाए कि हम अपने घंटे इस प्रकार से बिता रहे हैं जो दूसरों के जीवन को समृद्ध बनाता है। कवि थॉमस कैम्पबेल की सुंदरता से कहा था, जब उन्होंने ध्यान दिया था, हृदयों में जीने के लिए हम मरना नहीं पीछे छोड़ सकते। हम में से प्रत्येक वास्तव में अपने अपने प्रामाणिक तरीकों से इतिहास बनने के लिए निर्मित हुआ है। किसी के लिए इसका तात्पर्य होगा कि एक श्रेष्ठ नियम वाला बना या उत्तम शिक्षक बनना जो युवा मनों में ऊपर उठा सके। अन्य के लिए इस अवसर का मतलब विस्मयकारी माँ बनना या अद्भुत व्यवसायक बनना भी हो सकता है। अभी किसी और के लिए इस सौभाग्य का अर्थ होगा एक विस्तृत व्यापार को बढ़ाना या एक विलक्षण विक्रेता बनना जो ग्राहकों को अति उत्तम सेवा देता है। यह अवसर भविष्य की पीढ़ियों को याद रहे और यह एक ऐसा जीवन जिया जाए जो मायने रखता हो।
कोई साधारण बात नहीं है। यह वास्तव में सच्चाई है। फिर भी हम में से बहुत कम ने इससे खोजा और यह स्थापित किया है। बिल्कुल ऐसी मानसिकताएँ, सुबह के आचरण और संगत स्थितियाँ इन परिणामों की जो हमारे संदृश्य हैं। मैं गारंटी देता हूँ, हम सभी अपने विशाल प्रतिभाओं, असीम आनंद, भय से मुक्ति को जन्मसिद्ध अधिकारों को पुनर्मूल्यांकन करना चाहते हैं, मगर हम में से कम लोग ही उस कार्य को कर पाते हैं जो हमारी आवेष्टित बुद्धि को स्वयं को प्रस्तुत करने के लिए मददगार होती हैं। और यह सब बहुत दुखद भी है। हम में से अधिकांश अपने सार की दीप्ति से मनमुग्ध हो चुके हैं। हम में से अधिकांश इस काल में भी अपने जीवन के कीमती घंटे व्यस्त रहकर बिताते हैं। तुच्छ का पीछा करके बनावटी मनोरंजन में, जबकि हम वास्तविक जीवन को नज़रअंदाज कर रहे हैं। यह अंत में हृदयघात का मूल तंत्र बन जाता है। अपनी सर्वश्रेष्ठ सुबहों और प्रतिभाओं उत्पादक दिनों के उन पहाड़ों पर चढ़ने के लिए मुताबिक है, जो अब आप दुर्बल और झुर्रियों से भर चुके होते हैं तो ज्ञात ही गलत है, बेहद दुखद। यह हिस्सा सचमुच में मेरे साथ प्रतिध्वनित हुआ। बीच ही में उद्यमी ने कुछ भावुकता से कहा, मैं निश्चय ही अपने शिल्प कला की आदी हूँ। हर व्यक्ति को परखना नहीं भूलती। सुबह जब से पहले और रात को अंत में यह मेरी एकाग्रता को नष्ट कर रहा है। मैं बामुश्किल ध्यान दे पाती हूँ कि मैंने और मेरे दल ने कौन कौन से वितरण प्रदान करके का दायित्व लिया है और मेरे जीवन की सारी हलचलें मेरी शक्ति को चूस रही हैं। यह सब बहुत उलझ गया है। मुझे नहीं लगता कि अब मेरे पास मेरे स्वयं के लिए भी कोई समय है। यह सब बहुत ज़्यादा है। इतने सारे संदेश और सूचनाएँ तथा विज्ञापन और बहलावे और जो निपुण वक्ता ने कहा था, वह भी मेरे लिए मददगार है, क्योंकि अब नायक के रूप में मैंने अपना स्तर को ऊपर उठा लिया है। अब मैं माने दीवार से टकरा गई हूँ। मेरे कंपनी ने मेरी आशा से अधिक तरक्की की है। मैं कल्पना से अधिक सफल हो गई हूँ, मगर कुछ वस्तुएँ जो मन भर का वज़न मेरे दिल पर रखे हुए हैं, उसने पर देखा और अपनी बाहें फिर से मोड़ ली। मैं उन्हें नहीं बता सकती हूँ कि मैंने किन बातों से निपट रही हूँ, उद्यमी ने सोचा।
फिर उसने जारी रखा, मुझे अनेक लोगों को छोड़ना पड़ा जिन्हें मैं सचमुच में चाहती थी, क्योंकि मैंने सीख लिया था कि कुछ व्यक्ति जो व्यवसाय की घड़ी में सटीक होते हैं, वे संस्था के बढ़ाने पर, क्योंकि मैंने सीख लिया था कि कुछ व्यक्ति जो व्यवसाय की घड़ी में सटीक होते हैं, वे संस्था बढ़ाने में संभव है, काम में न आ सकें। वह बहुत मुश्किल था। वे पिछले समय में आदर्श कर्मचारी थे, मगर वे सब के साथी नहीं हैं और अब मेरी दुकान में बहुत सी नई बातें उभर कर आ रही हैं, जिन्होंने मेरे जीवन को पलट कर रख दिया। मैं उसके विस्तार में सच में नहीं जाना चाहता, मगर यह मेरे लिए अस्थिर समय है। ठीक है, अपने नायकत्व को खेल से उठाने की बात बेघर व्यक्ति ने प्रत्युत्तर दी। कृपया याद रखें कि नायक का काम होता है अविश्वसनीयों को अपने दृष्टिकोण में समेट लेना, अशक्तों को उनकी दुर्बलताओं पर विजय दिलाना और आशाहीनों को स्वयं में आशा जगाना। और अभी आपने क्या कहा था? आपने मनपसंद कर्मचारियों को जाने देना, क्योंकि अब व्यापार उनके योग्य नहीं रह गया है। मगर यह तो बढ़ते व्यापार का सामान्य हिस्सा है और वह इसलिए हुआ है क्योंकि अपने वे व्यवसाय को बढ़ने के साथ साथ बढ़ नहीं पाए, उन पर खर्च लगने लगा, उन्होंने सीखना और खोजना बंद कर दिया। वे जिस भी किसी व्यक्ति को छूते, वस्तु को छूते, उसे जितना पाया था उससे अधिक अच्छा बनाना बंद कर दिया और परिणाम स्वरूप उन्होंने आपके साहसिक कार्य के लिए मूल्य बढ़ाने वाले परिणाम लाना बंद कर दिया। उन्होंने शायद आपको दोष दिया, मगर यह उन्होंने खुद अपने साथ किया। अनुमंत्रित अजनबी ने इंगित किया, आश्चर्यजनक रूप से परिष्कार द्वारा अपने श्रोताओं को अपने कृतकों के द्वारा दल संयोजन तथा व्यवसाय में जीत की ओर। ओह, सही है। उद्यमी ने उत्तर दिया। अतः हमें उन्हें पीछे छोड़ना पड़ा, क्योंकि अब वे परिणाम नहीं ला पा रहे थे। उनके लिए हमने उन्हें पैसे दिए थे। अनेकों रातों के सुबह दो बजे उठी, गर्म पसीने से भीगी, जैसा एफआई के रेसर मारियो एंड्रेटी ने कहा था, यदि सभी कुछ नियंत्रण में दिखे तो समझ लें, आप तेज गति से नहीं जा रहे हैं। ठीक ऐसा ही है, अधिकांश दिनों में महसूस करती हैं। हम अपने प्रमुख कार्यान्वयन निर्देशकों को इतनी तेज़ी से पार कर रहे हैं कि मेरा सिर चक्कर खाने लगता है। नए दल का सदस्य, परामर्शदाता, प्रबंधन के लिए नए ब्रांड, नए बाज़ार में घुसना, नई आपूर्ति को देखना, नए उत्पादकों को परिष्कृत करना, नए निवेशकों और शेयर होल्डर को प्रभावित करना तथा अन्य हज़ारों नए कामों को उत्तरदायित्व सच में ऐसा लगता है कि यह बहुत सारा है। मुझमें बड़ी योग्यता है बड़े बड़े कामों को करने की, मगर मेरे कंधों पर बहुत कुछ लदा हुआ है। उद्यमी ने अपने बाहों को कसा और अपने माथों के अगले हिस्से को शून्यचित सिकोड़ा। उसके पतले होंठ दोनों गिर से खिंचकर मानो समुद्री जीव की भांति हो गए हों। उसने किसी घातक शिकारी को देख लिया था, मगर उसकी आँखें बता रही थी कि वे बहुत पीड़ा में हैं, गहरे दुख में। और तुम्हारी उस बात के लिए कि हमारे प्रौद्योगिकी की आदत पड़ गई है, सिर्फ़ इतना याद रखो कि यदि ये समाजकारी पूर्वक काम में लाया गए तो यह मानव विकास लाती है। शिल्पकता और बुद्धिमत्ता पूर्वक व्यवहार में लाकर हमारे जीवन को बेहतर हो जाते हैं, हमारा ज्ञान बढ़ता है और हमारी अद्भुत दुनिया सिकुड़ जाती है। प्रौद्योगिकी को विकृत ज्ञान ही हमारे दिमागों को भ्रष्ट करता है, हमारे समाजों के ताने बाने को बिगाड़कर उत्पादकता का नाश करता है। आपका फ़ोन आपकी समृद्धि का नष्ट कर रहा है, क्या आप जानते हैं? अगर आप उससे दिन भर खेल रहे हैं और अपने ऊपर लदे दबाव की बात की इतनी अद्भुत है, वह दबाव तो विशेषकर है, टेनिस के दिग्गज बिली जिंग ने कहा था। बेघर ने इसे साझा किया और व्यक्ति के रूप में ऊपरी ओर को चढ़ाव अपने विशेष के जीवन के लिए बिताने के चतुर सुव्यवस्थित तरीका है। मेरे विशेष शिक्षक ने मुझसे यह भी कहा था कि अपने सर्वश्रेष्ठ स्वयं को खोजने के लिए आपको अपने जीर्ण स्वयं को खोना पड़ेगा और वह तभी होगा जब कठोर सुधार, निरंतर प्रतिक्रियाएँ स्वयं उत्खनन होंगी। यदि आप प्रतिदिन नहीं उभरेंगे तो आप जीवन में अटक कर रह जाएँगे। जीवन भर के लिए इससे मुझे याद आ गया जो पत्रकार नॉर्मन कजिन्स ने जो कहा था, वह मुझे समझ आता था। जीवन की त्रासदी मृत्यु नहीं है, बल्कि वह है जिसे हम अपने भीतर मरने देते हैं जब हम जीते हैं। बेघर व्यक्ति ने अपनी घरघराती कर्कश आवाज़ में और ऊपर उठाया और देखा। मेरी विशेष शिक्षिका ने मुझे सिखाया था कि एक बार हम अपने प्रमुख मौलिक संबंधों को अपने साथ के रिश्तों के साथ बदल लेते हैं तो हमारे औरों से संबंध, हमारा कार्य, हमारी कमाई और हमारी टकराहट भी बदल जाते हैं। अनेकों व्यक्ति स्वयं को भी सहन नहीं कर पाते हैं, अतः वे कभी भी अकेले नहीं होते और शांत। उन्हें निरंतर औरों के साथ रहने की ज़रूरत है ताकि अपनी आत्मघृणा को अनुभूति पर अन्य सभी अपेक्षित क्षमता, क्षमता, चमत्कार और ज्ञान को खोना जो एकांत और नीरव लाते हैं, से बचा सकें। अथवा वे अंतहीन टीवी देखते रहते हैं, उन्हें भान भी नहीं होता कि वे अपनी काल्पशीलता को क्षय कर रहे हैं, साथ ही बैंक बैलेंस को दिवाला निकाल रहे हैं। मेरा जीवन मुझे इतना उलझा हुआ लगता है और मैं इतनी व्यग्र, मेरे पास स्वयं के लिए समय नहीं है, उद्यमी ने पुनः कहा। पता नहीं मेरे जीवन को क्या हो रहा है, चीज़ें सिर्फ़ कठिन हो गई हैं। जीवन की गति खो गई है। मैं आपको समझाता हूँ, कलाकार ने अपनी एक बाह अपने नए मित्र के कंधे पर रखते हुए कहा। मेरा मन कह रहा है कि आप जितना बता रही हैं उससे कहीं ज़्यादा से मैं गुजर चुका हूँ, और वह भी ठीक है। कई बार जीवन इतना गंदा लगता है कि मैं बिस्तर में से निकल भी नहीं पाता। मैं सिर्फ़ लेटा रहता हूँ। मैं आँखें बंद करके सोचता हूँ कि मेरे दिमाग की धुंध बस सरक जाए। एक दिन के लिए भी कुछ अवसरों पर तो मैं सीधे सोच भी नहीं सकता। और उन दिनों में मेरे दिल में कोई उम्मीद भी नहीं होती। बेकार लगता है। बहुत से मनुष्य भी बेकार चूसते हैं। भाई तेरे, मैं असमजानिक हूँ, मैं तुच्छता के खिलाफ हूँ। इन दिनों बहुत अधिक गूँगे दिखे जाते हैं। स्वयं के मूर्खतापूर्ण, फैशनेबल चित्र मुँह फैलाए उन कपड़ों में लेते जिन्हें लेने के लिए उन्हें सामर्थ्य नहीं है। उन्हें लोगों के साथ लटके हैं जो उन्हें पसंद भी नहीं करते। मैं इसकी अपेक्षा एक समझदारीपूर्ण जीवन में बिताना चाहूँगा। एक जोखिम भरा जीवन, एक वास्तविक जीवन, एक कलाकार का जीवन। मैं तो सोचकर पागल हो जाता हूँ कि लोग इतना बनावटी जीवन जी कैसे लेते हैं। फिर कलाकार ने अपने एक हाथ की मुट्ठी को दूसरे हाथ की हथेली में मारा। हठीली, अनचाही झुर्रियाँ उसके जबड़ों के पास उभर आई और मोटे गले में एक नीली मोटी नस लपाने लगी। निश्चय ही मैंने आपकी बात समझ ली, बेघर ने कहा। जीवन सरल नहीं है। अधिकांश समय एक कठिन नारा, मगर जैसा जॉन लेनन ने कहा था, हर बात अंत में ठीक हो जाएगी, और अगर वह अच्छी नहीं हुई तो वह अंत नहीं है।
उसने नम्रता से एक और उद्धरण को फुहारे की तरह से छोड़ते हुए कहा, मानो दिमाग में उसकी असीमित आपूर्ति हो। कलाकार तत्काल मुलायम पड़ गया और ऐसे हंसा जो बहुत अच्छा लगा। फिर उसने एक गहरी सांस बाहर निकाली। उसने जो अभी अभी सुना था उसे अच्छा लगा और घुमक्कड़ ने आगे बोलना जारी रखा। यह निजी और व्यावसायिक प्रभुता के ऊपर की और चढ़ाई जिसमें हम तीनों ने भाग लिया है, वह दुर्बलों के लिए नहीं है। जीवन को उच्च स्तर तक ले जाना ताकि आप वास्तविक आनंद जान सकें और अपनी प्रवणताओं को उच्चतम बनाकर उसे अपना सकें। संभव है अनेकों बार वह आरामदायक ना लगे। मुझे ईमानदार रहने की ज़रूरत है, मगर मैंने एक प्रमुख बात सीखी है, कड़वाहट की कीमत पश्चाताप के सर्वनाश से बहुत कम होती है। तुमने यह कहाँ सीखा? कलाकार ने पूछा, अपनी डायरी में ये शब्द उतारते उतारते। नहीं बता सकता अभी, बेघर ने प्रत्युत्तर दिया, अपने रहस्य को अंत तक पहुंचाते पहुंचाते कि उसे अपनी अधिकांश अंतर्दृष्टि कहाँ से मिली। धन्यवाद।